आपने किसी भी प्रकार से यदि साबित कर दिया कि मेरा उसके साथ किसी तरीके का संबंध हो तो समाज का जूता होगा और मेरा सर होगा। brahmeshwar mukhiya जी को जानते हैं या उनके कृतित्व को जानते हैं तो उन्होंने यश बहुत कमाया, लेकिन यदि कुछ नहीं कमाया तो धन। एक लंबे अंतराल के बाद 11 वर्ष CBI को लग गए इस हत्याकांड का उद्भेदन उद्भेदन करने में कि कोई कहे कि आप हत्यारे के साथ में आपका अगर कुछ चल रहा है, भैया ये सपने में भी नहीं हो सकता है। लेकिन मेरी खुद की हैसियत इतनी नहीं है कि मैं लाखों या करोड़ों में किसी की मदद कर पाऊं। हम उस खून से आते हैं जहां पे मर जाना पसंद करते हैं, लेकिन किसी के तलवे चाटना पसंद नहीं करते, चाहे वो जब वहां पे बैंक ने उनका घर क्लोज कर दिया था तो मैं CBI कार्यालय के सामने था, मैंने दिया था। आप ओम नारायण जी से भी इस बात की तस्दीक कर सकते हैं।
बिहार में बहुचर्चित brahmeshwar mukhiya हत्याकांड में अब एक बड़ा खुलासा हुआ है, जिसमें सबसे पहले बड़ा नाम जो कि चिराग पासवान के करीबी नेता हुलास पांडे समेत पांडे समाज के कई लोगों का नाम सामने आया है। हालांकि एक बात यह भी निकलकर सामने आई है जिसमें कहा जा रहा है कि brahmeshwar mukhiya के परिवार वाले ही नहीं चाहते थे कि उन्हें न्याय मिले। ऐसे में हमारे साथ बातचीत करने के लिए brahmeshwar mukhiya के पौत्र चंदन सिंह हैं। किस तरह से देखते हैं कि एक बड़ा खुलासा हुआ, कहा जा रहा है कि उनके परिवार वाले ही नहीं चाहते हैं कि उनका न्याय मिले।
अच्छा, एक चीज़ बताइए मुझे, आपके यदि पिताजी के साथ या आपके बाबा के साथ कोई घटना होती है, आप चाहेंगे क्या कभी कि भाई उस हत्यारे को सज़ा नहीं मिले या जिसने कांड किया है उसको सज़ा नहीं मिले? तो जैसे आप अगर अपने परिवार के हत्यारे को फांसी पे लटकता देखना चाहते हैं, ठीक उसी तरीके से हम भी हैं। और हम उस खून से आते हैं जहाँ पे मर जाना पसंद करते हैं, लेकिन किसी के तलवे चाटना पसंद नहीं करते, चाहे वह कोई क्यों ना हो। एक लंबे अंतराल के बाद 11 वर्ष CBI को लग गए इस हत्याकांड का उद्भेदन उद्भेदन करने में। यह अपने आप में प्रश्नवाचक चिन्ह है कि आखिर देश की सबसे सशक्त जांच एजेंसी को इस हत्याकांड के उद्भेदन में 11 वर्ष क्यों लगे। आज जरूर उनको न्याय दिलाने की एक पहल होती हुई दिख रही है, लेकिन इसमें बहुतों का सहयोग है। हर उस परिवार का सहयोग है जिन्होंने मानसिक रूप से, बौद्धिक रूप से, शारीरिक रूप से या जिस भी तरीके से वो परिवार के साथ खड़े रहे हैं, हम उन सबको सबका अभिनंदन करते हैं और आभार व्यक्त करते हैं। लेकिन यह हास्यास्पद चीज़ है कि कोई कहे कि आप हत्यारे के साथ में आपका अगर कुछ चल रहा है, भैया ये सपने में भी नहीं हो सकता है, हकीकत तो दूर की बात है।
brahmeshwar mukhiya हत्याकांड के एकमात्र गवाह रहे ना, ओम नारायण जी, जिन्हें शायद चंदन सिंह पैसा देकर चुप कराने की कोशिश किए हैं।
पैसा देकर चुप कराने का नहीं, गलत चीज़ है। एक बार मुझे याद है कि वो आए थे अब मेरे ऑफिस में और उनके बच्चे का एडमिशन करवाना था, तो उन्होंने उस समय मुझसे दस हज़ार रुपये की सहयोग राशि मांगी, मैंने दिया था। आप ओम नारायण जी से भी इस बात की तस्दीक कर सकते हैं और मेरे पास स्क्रीनशॉट आज भी पड़ा हुआ है, मैं दिखा सकता हूँ कि हाँ मैंने उस समय उनको मदद की थी। लेकिन मेरी खुद की हैसियत इतनी नहीं है कि मैं लाखों या करोड़ों में किसी की मदद कर पाऊँ। यदि आप brahmeshwar mukhiya जी को जानते हैं या उनके कृतित्व को जानते हैं तो उन्होंने यश बहुत कमाया, लेकिन यदि कुछ नहीं कमाया तो धन। तो जब उनके पास धन नहीं था तो मेरे पास धन करोड़ों में कैसे आ सकता है कि मैं करोड़ों में किसी की मदद कर सकूं। हाँ, अगर मेरे पास धन नहीं है और आप आ, मदद के लिए आएंगे तो शारीरिक रूप से मैं खड़ा हूं। मैं उस दिन भी जब CBI जब वहाँ पे आ, बैंक ने उनका घर क्लोज कर दिया था तो मैं CBI कार्यालय के सामने था, वहाँ पे भी खड़ा था मैं। ऐसा तो था नहीं कि मैं वहाँ पे नहीं खड़ा था। लेकिन अगर प्रोपेगेंडा ही करना है तो उसका तो कोई खैर कोई बात ही नहीं है। आप कुछ भी कर सकते हैं और कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र हैं। भारत एक लोकतांत्रिक देश है और इस देश में आप कुछ भी करें वो स्वतंत्र हैं आप करने के लिए।
एक बड़ा सवाल है कि चिराग पासवान के बड़े नेता हुलास पांडे, जो कि अब तो इस्तीफा दे दिए हैं एलजेपी से, संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष से, लेकिन उनके साथ आपका भी नाम जोड़ा जा रहा है।
भाई आप कोई सबूत है तो दिखा दीजिए। यदि कोई प्रूफ आपके पास है कि मेरा कोई फ़ोन फ़ोन पे उसके साथ बातचीत हो या कहीं कोई तस्वीर जब मैं उसके आवास पे गया हूँ या कहीं कुछ भी, एक छोटा सा चीज़ मैं कहता हूँ, एक छोटा सा चीज़ भी यदि आपने अगर साबित कर दिया कि मेरा उसके साथ कोई भी किसी तरह का संबंध है तो समाज का जूता और मेरा सर। आपने किसी भी प्रकार से यदि साबित कर दिया कि मेरा उसके साथ किसी तरीके का संबंध हो तो समाज का जूता होगा और मेरा सर होगा।
तो देखिए, सीधे तौर पर कहना है कि जिस तरह से आने वाले जो कांड में खुलासा हुआ है उसमें इनका सीधे तौर पर कहना है कि कौन परिवार नहीं चाहता है कि अपने परिवार का न्याय मिले। वहीं उनका साफ तौर पे कहना है कि जिस तरह से हुलास पांडे के साथ नाम जोड़ा जा रहा है तो इनका सीधे तौर पर कहना है कि उनके साथ अगर कोई प्रूफ है तो वो दिखाया जाए। हालांकि एक और सवाल जो कि कहा जा रहा है कि ओम नारायण, जो कि brahmeshwar mukhiya हत्याकांड के एकमात्र गवाह रहे हैं, उन्हें चुप कराने की कोशिश की गई, तो इनका सीधे तौर पर ये बात कहना है कि ओम नारायण जब इनसे मदद मांगने के लिए आए थे तो सहयोग राशि के तौर पर जब बच्चे का एडमिशन कराना था तो उसमें उन्होंने पैसा दिया, बल्कि कई जगहों पे मदद भी की, लेकिन अगर मांग करोड़ों या लाखों की की जाए तब इन्होंने शायद नहीं किया है। ऐसी तमाम बातें इनका कहना था।
मेरे पास रहेगा तब तो करेंगे भाई।
अगर मेरे पास करोड़ रुपया हो तो मैं करोड़ रुपया समाज को दे दूं, लेकिन रहे तब तो दूं।
तो देखिए, सीधे तौर पर तमाम जो बातें हैं वो कहते नजर आ रहे हैं brahmeshwar mukhiya के पौत्र हैं चंदन सिंह। और इस चीज को लेकर आपका क्या मानना है कमेंट सेक्शन में रखिएगा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए The India Top को सब्सक्राइब कर लीजिए। फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।